Hi everyone, welcome to science and fun 9th 10th। मैं हूं दीक्षा कौशल, आपकी केमिस्ट्री एजुकेटर। बेटा लास्ट टाइम हमने किया था metals and non metals के NCERT Exemplar से शॉर्ट क्वेश्चन सभी कवर कर लिए हैं। आज हम करने वाले हैं long questions from metals and non metals. तो शुरू करते हैं आज के सभी। आज आपका metals and non metals का पूरा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा from NCERT Exemplar. Carbon and its compounds हमने कर लिया है, बचे हुए जितने भी क्वेश्चंस हैं पहले दो चैप्टर में से वो भी आगे सीरीज में कंटिन्यू रहेंगे। सो शुरू करते हैं, साथ साथ में आपने भी आंसर देना है। Okay, so let's start with first question. Long answer questions हैं ये। First is a non metal A. Okay, ये बात क्या कर रहा है? A non metal A which is largest constituent of air. Air का लार्जेस्ट कॉन्स्टिट्यूएंट है, एक नॉन मेटल है, कौन सा हो सकता है? That is nitrogen. कौन सा होता है लार्जेस्ट कॉन्स्टिट्यूएंट ऑफ एयर? ठीक है, वो क्या है आपका? नाइट्रोजन होती है। ठीक है, a non metal A which is largest constituent of air when heated with H2। जब ये हीट करी जाती है H2 के साथ, बहुत सारे बच्चों को लगता है मैम लार्जेस्ट कॉन्स्टिट्यूएंट तो ऑक्सीजन नहीं होगा। नहीं बेटा, लार्जेस्ट कॉन्स्टिट्यूएंट होता है हमारी एयर की कॉम्पोजिशन को अगर आप देखोगे वहां पे नाइट्रोजन सबसे ज्यादा परसेंटेज में पाई जाती है। ठीक है, नाइट्रोजन प्लस हाइड्रोजन उन्होंने बोला है। नॉन मेटल ए कौन सा है, यहाँ पे लिख देते हैं ए इक्वल्स टू ए क्या है आपके पास? नाइट्रोजन है, which is largest constituent when heated with H2। H2 के साथ हीट करी जाती है वन रेशो थ्री, मतलब ये वन रेशो में है और ये थ्री रेशो में है, in the presence of catalyst iron. Iron किसकी तरह एक्ट कर रहा है? एज अ कैटलिस्ट एक्ट कर रहा है। उसके बाद बोल रहा है गिव्स द गैस बी, वो क्या करता है? गैस देता है बी। हमारे पास N2 और H2 के कॉम्बिनेशन से कौन सी गैस बनती है? अमोनिया गैस बनती है। ठीक है, कौन सी गैस बनती है? अमोनिया गैस बनती है बच्चा। उसके बाद मतलब हमारे पास बी क्या आ गया? B is ammonia. B क्या आ गया? अमोनिया आ गई। इसको बैलेंस कर लो, इसकी बैलेंसिंग ऐसे हो जाएगी, देखो ठीक है, इसकी बैलेंसिंग कर लेना। उसके बाद ऑन हीटिंग विद O2, कहता है अगर हम इसको हीट करेंगे O2 के साथ, मतलब अगर हम N2 को हीट करते हैं O2 के साथ, तो बोलता है it gives an oxide C, ये एक ऑक्साइड दे देगा, कौन सी? C oxide दे देगा। ठीक है, ये वाली ऑक्साइड हम बना देते हैं।
If this oxide is passed into water, तो कहता है अगर इस ऑक्साइड को हम पानी में से पास करते हैं, pass on to water in presence of air, air की प्रेजेंस में हम पानी में से इसको पास करते हैं तो हमारे पास क्या बनता है, it gives an acid D. और हमारे पास N, H and O का कौन सा एसिड होता है, that is a very strong acid. और यहाँ पे ये हिंट भी गिवन है which acts as a strong oxidising agent. हमने क्या करा है, कौन सा एक बहुत बढ़िया ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, that is H N O three, your nitric acid. कौन सा, nitric acid is a very strong oxidising agent. उसी की बात कर रहा है, which acts as strong oxidising agent, identify A B C D. तो सी आपके पास क्या बनती है, सी आपके पास बनती है एन ओ टू। आफ्टर दैट आपके पास डी क्या बनता है, D is the acid, nitric acid H N O three. ठीक है, जैसे जैसे वो क्वेश्चन में बोलता जा रहा है वैसे वैसे आप रिएक्शन को लिखते जाओ। बहुत ही सिंपल सा रिएक्शन था, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था। Identify A B C D to which group of periodic table does this non metal belong. ये नॉन मेटल जो है वो कौन से पीरियोडिक टेबल के कौन से ग्रुप से बिलोंग करता है बेटा। वैसे तो अगर आप पीरियोडिक टेबल आपको ना कट करवाया होता तो आप बहुत ईजिली इसका आंसर दे देते, लेकिन वो चैप्टर आपके सिलेबस में है नहीं, लेकिन फिर भी हमें तो ये क्वेश्चन करना ही है। मैंने आपसे कल कार्बन के बारे में पूछा था, कार्बन होता है, कार्बन होता है ग्रुप 14 का, ठीक है, carbon is from group 14 and nitrogen होता है ग्रुप 15 का। ठीक है, ऐसे आपको सभी का ग्रुप्स याद करने की कोई जरूरत नहीं है बिकॉज पीरियोडिक टेबल चैप्टर तो कट ही चुका है आपके सिलेबस से, लेकिन बिकॉज आपको ये गिवन था, ये पूछा गया हुआ है, NCERT Exemplar का क्वेश्चन है, इस वजह से आप इसको कर सकते हो। ठीक है, okay, so guys next is give the steps involved in the extraction of metals of low and medium reactivity. आपने क्या करना है, एक्सट्रैक्शन ऑफ मेटल्स के बारे में बताना है of low and medium reactivity from their respective sulphide ores, उनकी सल्फाइड ओर्स से। तो पहले हम बात करते हैं लो रिएक्टिविटी की, ठीक है, पहले बात करते हैं लो रिएक्टिविटी की। लो रिएक्टिविटी में बेटा जैसे प्लैटिनम गोल्ड हो गया, वो तो फ्री नेटिव स्टेट में ही एग्जिस्ट करते हैं, किसी के साथ बॉन्डिंग बिल्कुल ही नहीं बना रहे, बिल्कुल नीचे की तरफ है इन रिएक्टिविटी सीरीज। लेकिन अगर हम बात करें कॉपर की बात करें, if you talk about copper, mercury, तो ये क्या करते हैं, सल्फाइड ओर्स बना लेते हैं। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल लेते हैं मरकरी सल्फाइड की एग्जाम्पल लेते हैं। यहाँ पे जो एच जी है that is in H G two positive state और यहाँ पे ये एस टू नेगेटिव स्टेट में है, तो बताओ ये क्या है, मर्क्यूरिक सल्फाइड है। ठीक है, मर्क्यूरिक सल्फाइड है। इस ओर का नाम क्या है, हमने किया था, इसका नाम क्या होता है, दिस इज सिनाबार। क्या नाम है इसका? सिनाबार इसका नाम है बेटा। सीधा आपसे पूछा भी जा सकता है कि सिनाबार को कैसे एक्सट्रैक्ट, सिनाबार में से कौन सा मेटल आप एक्सट्रैक्ट करते हो और कैसे एक्सट्रैक्ट करते हो, वैसे भी आपसे पूछा जा सकता है। तो देखो बेटा, जब आपके पास सल्फाइड ओर होती है तब हम क्या करते हैं, रोस्टिंग करते हैं, ठीक है। रोस्टिंग कैसे करते हैं? इन प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन, बहुत सारी इसको हीट देते हैं। हीट करते हुए in presence of oxygen sulphide ore को किसमें बदला जाता है? ऑक्साइड ओर में बदला जाता है, साथ में सल्फर डाइऑक्साइड रिलीज हो जाती है, ठीक है। आफ्टर दैट क्या होगा, यहाँ पे ये चीज तो मैंने कर ली, कार्बोनेट में कैल्सिनेशन होती थी, लेकिन यहाँ पे सिर्फ सल्फाइड ओर के बारे में पूछा गया है। नेक्स्ट स्टेप आएगा आपके पास एच जी ओ है। अभी देखो यहाँ पे आता है डिफरेंस, अगर यहाँ पे होता आपके पास मीडियम रिएक्टिविटी तो हम इसको कार्बन के साथ रिड्यूस करते या कोई डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन देखते, बट यहाँ पे because it is of low reactivity तो इतना हमें पंगे लेने की जरूरत नहीं है। हम सिंपली क्या करेंगे, यहाँ पे इसको सीधा ही हीट करते रहेंगे, वो हीट हो रही है उसको और हीट होने देंगे, या क्या होगा यहाँ पे एच जी आ जाएगा और यहाँ पे ऑक्सीजन बाहर निकल के आ जाएगा, ठीक है। तो सिंपली आपने क्या करना है, लो रिएक्टिविटी में सिंपली जो रिडक्शन होती है उसमें सिर्फ हीट करते रहना है एंड आपके पास मेटल एक्सट्रैक्ट हो जाएगा। ये डिफरेंस आएगा। अगर आप अभी मीडियम रिएक्टिविटी की बात करते हो, अगर मीडियम रिएक्टिविटी की बात करते हो तो बेटा एग्जाम्पल बताओ, example let's take let's take an example of ZnS, ठीक है, ZnS की एग्जांपल ले लेते हैं, ठीक है, जिंक सल्फाइड की एग्जांपल ली। अगेन आपने वही चीज करी, आपने क्या करा, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में इसे हीट करा, आपके पास बन गया ZnO प्लस आपके पास SO2 बन गया, ठीक है, ये आपके पास ऑक्साइड बन गई। अभी आपके पास क्या आ चुकी है, ऑक्साइड आ चुकी है। नाउ क्या हम इसे सीधा हीट करते रहें तो मेटल निकल जाएगा? नहीं, because they are medium reactivity, इनकी रिएक्टिविटी थोड़ी सी ज्यादा है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम यहाँ पे इसको कार्बन के साथ रिड्यूस करेंगे, कार्बन को यूज करके इसको रिड्यूस करेंगे तो आपके पास क्या बन जाएगा, यहाँ पे Zn बन जाएगा एंड यहाँ पे C कार्बन मोनोऑक्साइड बन जाएगा, राइट। ये चीज आपके पास बन जाएगी। इसको कार्बन के साथ रिड्यूस किया जाता है, ये है इसकी रिडक्शन, ठीक है। ये क्या हो रही है, यहाँ पे रोस्टिंग हो रही है, ठीक है। तो ये चीज का आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे लो रिएक्टिविटी में सिर्फ हीट करते जा रहे हैं, निकल आएगा, और मीडियम रिएक्टिविटी में हमने कार्बन के साथ इसके ऑक्साइड को रिड्यूस करना है। ओके गाइस, तो नेक्स्ट चले, अभी नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। एक्सप्लेन दी फॉलोइंग, आपको एक्सप्लेन करना है। Reactivity of Al decreases if it is dipped in HNO3। तो एक बच्चे ने कमेंट सेक्शन में ये क्वेश्चन पूछा था कि एग्जाम में पूछा गया है, तो बेटा आपके NCERT Exemplar से ही है ये, ठीक है। तो देखते हैं अभी इसको। Reactivity of Al decreases, Al की रिएक्टिविटी, एल्यूमिनियम की रिएक्टिविटी डिक्रीज होती है डिप्ड इन HNO3। तो बेटा बिल्कुल सही, उसके साथ एक बच्चे ने आंसर भी दिया था, मेरे को नाम नहीं याद है। तो HNO3 क्या होती है बेटा? It is a very good oxidising agent. ये क्या है? बहुत ही बढ़िया ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, because it is a very good oxidising agent. इसका काम क्या है? दूसरों को ऑक्सीडाइज करना। तो इसका मुकाबला किसके साथ आया? ये किसके सामने आया? Al के सामने आया। अभी Al जो है, Al किसके साथ रिएक्ट किया? HNO3 के साथ रिएक्ट करा, ठीक है। Al किसके साथ रिएक्ट करा? HNO3 के साथ रिएक्ट करा, because it is a very good oxidising agent. ये क्या करेगा? इसको बदल देगा Al2O3। ये क्या करेगा? यहाँ पे ऑक्साइड की layer, instead of this I would write it as, ये क्या करेगा? ऊपर इसके ऑक्साइड, ऑक्साइड कोटिंग या ऑक्साइड प्रोटेक्टिव लेयर, ठीक है, ये क्या करेगा? ऑक्साइड प्रोटेक्टिव लेयर बना देगा इसके ऊपर, ठीक है। तो ऑक्साइड प्रोटेक्टिव लेयर की वजह से क्या होगा? बिकॉज इसका क्या काम है? इस चीज को ऑक्सीडाइज करना। तो ऑक्सीडाइज करके क्या करेगा? उसके ऊपर एक लेयर बना देगा, जिसकी वजह से एल्यूमिनियम चाहेगा, क्योंकि वो ऑक्सीडाइज हो चुका है अभी, तो वो नहीं चाहेगा कि वो फर्दर क्या करे, रिएक्ट करे HNO3 के साथ, ठीक है। आपने Al को डिप करा किसके बीच में? HNO3 के साथ, because this is a very good oxidising agent. इसने क्या करा? एल्यूमिनियम को ऑक्सीडाइज करना शुरू कर दिया। उस ऑक्सीडेशन की वजह से ये जो एल्यूमिनियम है फर्दर इसकी रिएक्टिविटी कम हो जाएगी, क्योंकि उसके ऊपर एक प्रोटेक्टिव लेयर बन चुकी है, ठीक है बच्चा, ठीक है। ओके, सो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Next question is B part, that is carbon contain, carbon can not reduce the oxides of Na and Mg। तो कहता है जो कार्बन होता है, जब हमने उसको रिड्यूस करा था, वो किसके लिए यूज हो रहा था? ऑक्साइड को रिड्यूस करने के लिए। तो कहता है कार्बन जो है वो किसकी ऑक्साइड को रिड्यूस नहीं कर पा रहा? Na and Mg की। क्यों नहीं कर पा रहा? बिकॉज Na and Mg, आप देखोगे रिएक्टिविटी सीरीज में Na and Mg बहुत ही ज्यादा हाईली रिएक्टिव होते हैं, ठीक है। क्या होते हैं? हाईली रिएक्टिव होते हैं। तो ये तभी रिड्यूस कर पाएगा ना कार्बन, तो इनको तभी रिड्यूस कर पाता, हो तो एक टाइप का डिस्प्लेसमेंट ही रहा है, ठीक है। कार्बन तभी रिड्यूस कर पाता अगर ये कम रिएक्टिव होते, बट ये इतने ज्यादा रिएक्टिव होते हैं कि कार्बन भी उनका कोई नुकसान नहीं कर पाता, कार्बन भी उनके बॉन्ड को तोड़ नहीं पाता। किस बॉन्ड को? इस, इन दोनों के बॉन्ड को with their respective oxides. Okay, so this is highly reactive, इस वजह से कार्बन कैन नॉट रिड्यूस किसको? कैन नॉट रिड्यूस Na और Mg। ओके, चले बच्चा, अभी next question is NaCl is not conductor of electricity. अच्छा, ये तो आता ही होगा यार आप सभी को, वैसे मुझे लगता है सभी के आंसर्स आते होंगे, जस्ट रिवीजन कर रहे हो आप यहाँ पे। NaCl is not a conductor of electricity in solid state.
देखो सॉलिड स्टेट की बात कर रहा है कि सॉलिड स्टेट में जो Na है, NaCl है, सोडियम क्लोराइड है, ये इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं करता। इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करने के लिए क्या चाहिए हमारे पास? फ्री आयंस चाहिए, ठीक है, फ्री आयंस चाहिए, that means Na positive and Cl negative के हमें आयंस चाहिए। तो ये आयंस की मोबिलिटी भी होनी चाहिए, ठीक है, ये आयंस फ्री होने चाहिए, ये मोबाइल होने चाहिए, इनकी मोबिलिटी होनी चाहिए, ये मूव करते रहने चाहिए। और मूव करने के लिए इनको जगह की ज़रूरत है, जो सॉलिड स्ट्रक्चर में, उस लैटिस स्ट्रक्चर में इनको वो जगह नहीं मिलती, ये फ्री नहीं हो पाते कि इधर उधर मूव कर सके। इस वजह से ये मूवमेंट ना होने की वजह से यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं होती। बट मोल्टन एंड अगर इसको पिघला लिया जाए या इसके बीच में पानी को डाल के, पानी के साथ मिक्स करके आयंस टूट जाएंगे और ज़्यादा बिखर जाएंगे इधर उधर, या एक्वस NaCl में ये क्या होती है, फ्री आयंस होते हैं, ठीक है, फ्री आयंस होते हैं। यहाँ पे no free ions, solid state में फ्री आयंस नहीं होते, ठीक है, ओके। बट हमारे मोल्टन एंड एक्वस सॉल्यूशन में फ्री आयंस होते हैं, इस वजह से यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट हो जाती है, सॉलिड स्टेट में नहीं होती, ओके। इसका आप एक्सपेरिमेंट भी कर सकते हो, घर पे ही कर सकते हो, घर पे चलो थोड़ी सी बैटरी वगैरह लगानी पड़ेगी, बट इजीली कर सकते हो आप। NaCl, अ, जो सिर्फ नमक है उसके बीच में इलेक्ट्रिसिटी पास करने की कोशिश करो, नहीं होगा। मोल्टन उसको मेल्ट कर लो तो पास हो जाएगा, उसके बीच में पानी को घोल लो तो वो इलेक्ट्रिसिटी पास करना शुरू कर देगा। So iron articles are galvanized. Next is iron articles कहता है गैल्वेनाइज करे जाते हैं। What is the reason? बेटा रीजन क्या है, गैल्वेनाइजेशन का मतलब क्या है? देखो आयरन जो होता है that is, उसमें क्या होती है, रस्टिंग बहुत ज्यादा होती है। क्या होती है उसमें रस्टिंग, सभी को पता है रस्टिंग क्या होना, कोरोजन हो जाना, और आयरन की कोरोजन को हम रस्टिंग बोलते हैं, ठीक है। रस्ट लग जाती है in presence of air and, किसकी प्रेजेंस में, एयर एंड वाटर, वाटर या एयर एंड वाटर वेपर या एयर एंड, uh, मॉइस्चर, ये इसकी दो मेन कंडीशंस हैं कोरोजन की। इसके लिए हमने एक्टिविटी करी थी, ठीक है। आयरन जो है वो रस्ट होता है, उस रस्टिंग को प्रिवेंट करने के लिए बहुत सारे मेथड्स होते हैं, जैसे एनोडाइजिंग, पेंट करना and galvanization is one of them. Galvanize करना, गैल्वेनाइज करना क्या होता है, that is a prevention method of rusting, कि आप रस्ट से उस चीज को बचा सको। तो गैल्वेनाइजेशन क्या होता है, जब हम जिंक की लेयर उसके ऊपर बना देते हैं, ठीक है। गैल्वेनाइजेशन का क्या मतलब होता है, आयरन के ऊपर जिंक की लेयर चढ़ा देनी, ताकि आयरन तक एक बॉडीगार्ड हो जाते हैं ना, जैसे सलमान खान है, शाहरुख खान है, बड़े-बड़े ये जो एक्टर्स हैं उन तक कोई पहुंच ना पाए इसके लिए बॉडीगार्ड्स रखे होते हैं। तो यहाँ पे आयरन तक कोई पहुंच ना पाए इसलिए जिंक जो है अपनी प्रोटेक्टिव लेयर साइड पे रख देता है, ताकि आयरन को कोई नुकसान ना पहुंचे और यहाँ पे रस्टिंग रुक जाए, ठीक है। Okay, next question is, next आता है बेटा आपके पास, next question is Metals like Na, Ka, Ca, Mg, ये जो मेटल्स हैं are never found in their free state in nature. तो बोल रहा है ये जो मेटल्स हैं, मेटल्स लाइक ये सारे मेटल्स हैं, ये कभी भी फ्री स्टेट में नहीं पाए जाते। वेरी इजी, क्या किसकी वजह से? Because they are high in reactivity series. किसकी वजह से? They are high in reactivity series. Reactivity series की देखोगे आप तो रिएक्टिविटी सीरीज में बहुत ही ज्यादा हाईएस्ट पोजीशन में होते हैं ये सारे जो एलिमेंट्स हैं, इसकी वजह से ये बहुत ही ज्यादा रिएक्ट कर जाते हैं किसी के साथ भी, दैट्स वाई ये फ्री स्टेट में नहीं पाए जाते नेचर में। ओके, ठीक है, चले अभी नेक्स्ट क्वेश्चन इज बेटा, next question, given below are the steps for extraction of copper from its ore. तो कॉपर की ओर से, कॉपर की ओर बेटा, कॉपर की ओर से कहता राइट द रिएक्शन इन्वॉल्व। तो कहता कुछ यहाँ पे हमें, अ, अ, स्टेप्स दिए हुए हैं for extraction of metal from copper ore. पहले बताया गया है roasting of copper one sulphide, पहले बताया गया है, मतलब हमारे पास क्या होगी, कॉपर वन सल्फाइड। देखो वन सल्फाइड कॉपर पॉजिटिव में है, दैट मींस कॉपर की वन वैलेंसी है, यहाँ पे इसकी टू होती है, सो दैट मींस ये है सी यू टू एस। क्या है ये? सी यू टू एस है। तो सी यू टू एस है हमारे पास सल्फाइड की ओर है, इस ओर को हम क्या करेंगे, रोस्ट करेंगे। रोस्टिंग कैसे होती है बेटा? In presence of oxygen with heating. तो यहाँ पे हमारे पास क्या बन जाएगी, कॉपर ऑक्साइड बन जाएगी। कॉपर ऑक्साइड बताओ, यहाँ पे टू है, यहाँ पे वन है, तो सी यू टू ओ बन जाएगी, प्लस यहाँ पे एस ओ टू यहाँ से निकल जाएगी, राइट। हमारे पास कॉपर ऑक्साइड बन जाएगी और हमारे पास क्या निकल जाएगी, क्या निकल जाएगी हमारे पास, सल्फर डाइऑक्साइड निकल जाएगी और टॉक्सिक गैस। नेक्स्ट आता है बेटे पास, हमारे पास बी पार्ट क्या आता है, ये तो हमने बोल दिया, ये क्या है, दिस इज रोस्टिंग। ये क्या है आपकी रोस्टिंग है। इस चीज को बेटा याद रख लेना। C for calcination, C for carbonate, carbonate ore की कैल्सिनेशन होती है इन एब्सेंस, क्योंकि ऑलरेडी अगर कार्बोनेट ओर की बात करो Z N C O three, तो ऑलरेडी कार्बोनेट ओर में ऑक्सीजन प्रेजेंट होता है, तो उसको बाहर से ऑक्सीजन की जरूरत नहीं पड़ती, तो इसलिए वो लिमिटेड सप्लाई में होता है। लेकिन यहाँ पे इस वाली ओर में कहीं भी ऑक्सीजन नहीं होता, तो उसे बाहर से ऑक्सीजन की जरूरत पड़ती है। Reduction of C U, reduction of C U two O, ठीक है, सी यू टू ओ मतलब सी यू प्लस वन स्टेट में है, ये टू है, ये इसकी वैलेंसी एक्सचेंज करके सी यू टू ओ बन गया विद कॉपर सल्फाइड। तो कहता है इसकी रिडक्शन हमने कैसे करी है, सी यू टू ओ की हमने रिडक्शन करी है सी यू टू एस के साथ। इसका मैंने आपको कल भी रिएक्शन करवा के दिया था, शॉर्ट क्वेश्चन में भी था ये सेम। हमें क्या दिया हुआ था, रिएक्शन दिया हुआ था कि इसको बताओ what is the answer for this, ठीक है, हमने सेम रिएक्शन करा था। तो यहाँ पे क्या हुआ, इसके रिडक्शन से हमारे पास क्या बनेगा, कॉपर बनेगा एंड साथ में सल्फर डाइऑक्साइड गैस रिलीज हो जाएगी, ठीक है।
सी पार्ट देखते हैं, ये हुई इसकी रिडक्शन एक्सट्रैक्शन हो चुकी है, पहला स्टेप, दूसरा step is done. Third step is electrolytic refining. Copper की इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग क्या है और उसके लिए हमें बोला गया है draw neat well labelled diagram for electrolytic refining of copper. तो इसकी डायग्राम भी बनानी है आपको, तो मैं यहीं पे बना देती हूँ, ठीक है। यहाँ पे बेटा देखो आपने कैसे डायग्राम बनानी है, अगर आपको कुछ ऐसा क्वेश्चन आ जाता है, आपने ये बीकर बनाना है, उसके बाद आपको क्या याद रखना है बेटा चीजें, that is आपके पास एनोड क्या होती है बेटा पॉजिटिव, कैथोड क्या होती है आपके पास नेगेटिव, एंड आपके पास एनोड के पास क्या जाएगा anion, that is negative, and cathode के पास क्या जाता होता है केटायन। ये तो जस्ट मैं आपको एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दे रही हूँ, बट इस केस में आपको और किस चीज़ की ज़रूरत है, और किस चीज़ की, और कौन कौन सी चीज़ों की ज़रूरत है, दैट इज पीसी। इसका मतलब प्योर मेटल जो होगा, प्योर मेटल कहाँ पे जाएगा, कैथोड की तरफ जाएगा। प्योर मेटल कैथोड की तरफ जाएगा, क्योंकि वो प्योर है तो उसकी हम थिन स्ट्रिप रखेंगे, ठीक है, इसकी हम थिन स्ट्रिप रखेंगे। और जिस चीज को हमने इंप्योरिटीज हटानी है दैट इज इम्प्योर मेटल, जो आपका इम्प्योर कॉपर मेटल होगा, इम्प्योर मेटल उसमें क्या होगा, इम्प्योर मेटल एनोड की तरफ होगा एंड ये बहुत ही ज्यादा थिक होगा, ठीक है। तो आपको ये चीज याद रखनी है, anode is positive and PC pure metal की तरफ क्या जाएगा, कैथोड जाएगा। इस चीज को आप याद रख लेना है। बस अभी आपने सारी चीजों को डायग्राम में अप्लाई कर देना है। Let's apply that. यहाँ पे देखो एनोड पॉजिटिव है तो आपने क्या कर लेना है, पहले तो इलेक्ट्रोड बना लो, इलेक्ट्रोड बना लो, एक यहाँ पे मोटी इलेक्ट्रोड बना लो, एक यहाँ पे पतली सी इलेक्ट्रोड बना लो, ठीक है। और भी ज्यादा क्रिएटिव लगेगा कि बच्चे ने डायग्राम में ही बता दिया है कि क्या कुछ है इसमें, ठीक है। सो इस चीज को जो आपके पास थिक स्ट्रिप है दैट इज एनोड, उसको हमने पॉजिटिव के साथ कनेक्ट करना है, तो इसको आप किसके साथ कनेक्ट कर लो, पॉजिटिव के साथ कनेक्ट कर लो, एंड कैथोड जो है उसको हम नेगेटिव के साथ कनेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। ये क्या है आपके पास, पॉजिटिव है, नेगेटिव है, दिस इज योर एनोड, इसका मतलब ये क्या आ चुकी है आपकी एनोड है, और ये आपने मेंशन भी कर देना है दिस इज कैथोड, ठीक है। लेबल भी करना है साथ में, डायग्राम मतलब लेबल आपने प्रॉपर करना है, this is anode, this is cathode. After that और क्या चीज बेटा रह गई है, आपने और चीज क्या यहाँ पे एक्सप्लेन करनी है कि ये जो है आपकी, आपकी जो कैथोड है, दिस इज कैथोड, कैथोड में आपने यहाँ पे मेंशन कर देना है this is pure metal, pure metal, और यहाँ पे आपने मेंशन कर देना है ये क्या है, इम्प्योर मेटल है, फिर आपका ना कोई जो भी आपने पैराग्राफ्स में पॉइंट्स बना के भी सारी चीज़ों को लिखना है, बट जब आप डायग्राम में इतना अच्छा लेबलिंग कर देते हो ना, टीचर को और भी खुशी मिल जाती है कि इसने, कि टीचर को ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। उसने क्या किया, लेबलिंग देख ली, सारा कुछ उसने देख लिया कि लेबलिंग इसने सही करी है, that means उसने जो भी पैराग्राफ में लिखा होगा सही ही लिखा होगा, ठीक है। तो टीचर फटाफट से नंबर दे देता, खुश हो जाता आपसे, ठीक है। जितना उनका काम इजी करोगे वो उतना बढ़िया बढ़िया आपको नंबर देंगे, ठीक है। तो ये रहा बेटा आपके पास यहाँ पे। अभी देखो नेक्स्ट हमने क्या करना है, नेक्स्ट आपको क्या पता होना चाहिए कि यहाँ पे देखो एनोड में क्या होता है, एनोड में होता है लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। कैथोड में होता है गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, कैथोड में होता है गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। तो यहाँ पे दोनों के रिएक्शन लिख देते हैं, मैं आपको बाद में समझा भी दूंगी कि एक्चुअल में हुआ क्या है यहाँ पे। तो ये रहा एनोड, ये रहा कैथोड। एनोड साइड पे क्या होगा, एनोड साइड पे है आपके पास इम्प्योर मेटल। इम्प्योर मेटल क्या करेगा, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स को लूज करेगा, ठीक है। इलेक्ट्रॉन्स को लूज करेगा तो किस तरीके से करेगा, यहाँ पे Cu positive plus electron, और यहाँ पे ये क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन्स को गेन करेगा। So this is Cu positive plus electron, यहाँ पे क्या आ जाएगा आपके पास, Cu आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन गेन हो रहे हैं, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन लूज हो रहे हैं, बट हो क्या रहा है यहाँ पे एक बारी देख लेते हैं क्या होगा बेटा। यहाँ पे this is your anode, anode में क्या हो रहा है, ये रहा आपके पास कॉपर के बहुत सारे एटम्स होंगे, ठीक है। कॉपर के बहुत सारे एटम्स हैं, कॉपर के एटम्स क्या करेंगे, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स को लूज कर देंगे, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स को लूज कर देंगे, इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे फ्लो करने शुरू कर जाएंगे, ठीक है। इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे फ्लो करने शुरू कर जाएंगे, इन्होंने इलेक्ट्रॉन्स को लूज करा एंड आफ्टर that क्या हुआ, ये इलेक्ट्रॉन्स तो यहाँ पे बहने शुरू हो गए और यहाँ पे जो Cu positive, क्योंकि एक एटम ने एक इलेक्ट्रॉन को लूज करा, इलेक्ट्रॉन यहाँ चला गया और जो उसका आयन है, जो उसका आयन है वो सोल्यूशन में आ गया, ठीक है। Cu positive, यहाँ देखो एक चीज और याद रखनी है, Cu2 positive क्या करेगा, दो इलेक्ट्रॉन्स को लूज करेगा। Cu2 positive तब बनेगा जब ये दो इलेक्ट्रॉन्स को लूज कर रहा है, Cu positive तब बनेगा जब ये एक इलेक्ट्रॉन को लूज कर रहा है, ठीक है। उस, उस चीज को याद रखना है, कंफ्यूज नहीं हो जाना उसमें कि आप यहाँ पे इलेक्ट्रॉन एक ही लूज करवा रहे हो, ऊपर टू पॉजिटिव लिख रहे हो। अगर आप यहाँ पे टू पॉजिटिव लिख रहे हो तो दो इलेक्ट्रॉन लूज होंगे, ठीक है। उस चीज को आपने ध्यान रखना है, ठीक है। सो गाइस this is, यहाँ पे आ जाएगा Cu positive, Cu positive आ गया, एक मिनट, CuSO4, यहाँ पे अगर हम कॉपर सल्फेट का सोल्यूशन लेते हैं तो यहाँ पे ये टू पॉजिटिव ही करेगा, मतलब ये दो इलेक्ट्रॉन को ही लूज करेगा, तो दो ही इलेक्ट्रॉन यहाँ पे लूज करवा देते हैं, ठीक है।
दो ही इलेक्ट्रॉन यहाँ पे लूज करवा देते हैं, ठीक है। ये हो गया, दो इलेक्ट्रॉन लूज कर लिए, सी टू पॉजिटिव बन गया, टू पॉजिटिव बन गया। क्योंकि यार जो इलेक्ट्रोलिटिक सोल्यूशन है ना, वो मैंने क्या लिया है, इलेक्ट्रोलिटिक सोल्यूशन मैंने सी यू एस ओ फोर लिया है, जिसमें कॉपर की वैलेंसी क्या है, टू पॉजिटिव है। क्योंकि इलेक्ट्रोलिटिक सोल्यूशन में टू पॉजिटिव वैलेंसी है तो मेरे को सेम ही आयंस चाहिए, ठीक है। सोल्यूशन में यहाँ पे इस सोल्यूशन में ऑलरेडी क्या है, C U two positive and S O four two negative, इस तरीके के आयंस है ऑलरेडी इस सोल्यूशन में, जिसको मैंने एज अ इलेक्ट्रोलाइट यूज करा है, ठीक है। तो इलेक्ट्रोलाइट अगर सी यू टू पॉजिटिव है तो यहाँ पे भी ये क्या करेगा, दो ही इलेक्ट्रॉन लूज करके सी यू टू पॉजिटिव बना के यहाँ पे सी यू टू पॉजिटिव जो है वो एनोड से सोल्यूशन की तरफ आएगा, ठीक है। तो आप डायग्राम में क्या शो करोगे, that is very very important, arrow ही बच्चे गलत बना देते हैं। तो यहाँ पे बेटा आप क्या शो करोगे कि यहाँ से आ रहा है सी you to positive, ठीक है, सी you to positive यहाँ से निकल के आ रहा है, इलेक्ट्रॉन यहाँ बह रहे हैं। उसके बाद प्योर मेटल पे क्या होगा, प्योर मेटल पे यहाँ पे, यहाँ पे ये क्या करेगा, यहाँ से कोई भी आयन को करेगा कैच, मतलब यहाँ पे इस जगह पे जाएगा सी you to positive के जो आयंस हैं प्योर मेटल की तरफ, कैथोड की तरफ अट्रैक्ट होंगे, कैथोड की तरफ अट्रैक्ट होंगे। यहाँ से ये जो इलेक्ट्रॉन्स है उसे क्या कर लेंगे, कैच, यहाँ पे इस इलेक्ट्रॉन को कैच कर लेंगे और C U two positive plus two electron मिलके कॉपर बना देगा। तो यहाँ पे एंड में आपका जो प्योर मेटल है वो साथ साथ में कैथोड के ऊपर डिपॉजिट होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। Let me show this by this. यहाँ पे जो प्योर मेटल है वो आपका साथ साथ में यहाँ पे डिपॉजिट होना शुरू हो जाएगा। एनोड वाली जो लेयर है वो थिन होती रहेगी, कैथोड वाली लेयर थिक होनी शुरू हो जाएगी, ठीक है। आए चीज में समझ, यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे हमारे पास इलेक्ट्रोलिटिक सोल्यूशन है, सी यू टू पॉजिटिव आयन पहले ही सोल्यूशन में बैठे हैं। एनोड ने क्या किया, इलेक्ट्रॉन्स को लूज करके आयन यहाँ चला गया, इलेक्ट्रॉन्स इधर चले गए। फिर ये इलेक्ट्रॉन्स घूमते फिरते यहाँ पे आए तो आयन यहाँ गया, फिर यहाँ जो ये सोल्यूशन में आयन आया था उसने क्या किया, यहाँ पे उसने क्या किया, यहाँ पे जो इम्प्योरिटीज हैं ये क्या है, एनोड मड है, ये क्या है आपका एनोड मड है, क्या है, एनोड मड है, जिसमें इंप्योरिटीज पड़ी होंगी, इंप्योरिटीज नीचे गिरती रहेंगी और यहाँ पे क्या जाता रहेगा, सी you to positive pure वाला यहाँ पे इस साइड जाएगा, इलेक्ट्रॉन्स को कैच करेगा और यहाँ पे प्योर मेटल डिपॉजिट होता रहेगा। समझ में आए? ये है आपकी electrolytic refining. Electrolytic refining of copper हमने बना दी है, डायग्राम भी बना दी है, इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग क्या होती है वो हमने कैथोड एंड एनोड के रिएक्शंस भी लिख दिए हैं। ओके गाइस, तो अभी नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, Of the three metals X, Y and Z, आपके पास तीन मेटल्स है, X reacts with cold water, तो कहता है तीन मेटल्स है, X है, Y है एंड Z है। जो X है वो रिएक्ट किसके साथ करेगा बेटा? X रिएक्ट करेगा कोल्ड वाटर के साथ। तो कोल्ड वाटर के साथ सोडियम, पोटेशियम ये सारे रिएक्ट करते हैं। कोई भी मेटल लिख लो, सोडियम लिख लेते हैं, ठीक है, गलत नहीं होगा अगर आप यहाँ पे पोटेशियम भी लिख दोगे। Y with hot water, hot water के साथ कौन रिएक्ट करता है? मैग्नीशियम रिएक्ट करता है, ठीक है। उसके बाद आता है बेटा Z react with steam only, Z में एल्यूमिनियम, आयरन, कोई भी आप लिख सकते हो, तो मैं यहाँ पे एल्यूमिनियम लिख देती हूँ, ठीक है। इसके लिए मैंने आपको बहुत बारी वो चार्ट करवाया है जिसमें हमने कोल्ड, हॉट एंड स्टीम तीनों के हमने मेटल्स का लिखा हुआ है, कौन से मेटल्स हॉट के साथ रिएक्ट करते हैं, कौन से कोल्ड के साथ, कौन से, अ, स्टीम के साथ, ठीक है, ओके। तो यहाँ पे बेटा चलते हैं, identify X Y Z, X Y Z हमने आइडेंटिफाई कर लिया है। Also arrange them in increasing order, increasing order of their reactivity. तो बेटा जो बहुत ही ज्यादा रिएक्टिव है वही इजीली कोल्ड वाटर के साथ रिएक्ट कर पाएगा। उसके बाद ये हॉट के साथ रिएक्ट कर रहा है, मतलब ये कम रिएक्टिव है उससे। ये बेचारा एल्यूमिनियम है, जो एल्यूमिनियम या आयरन हो गई, ये क्या करते हैं, ये इतने कम रिएक्टिव होते हैं, ये ना स्टीम, ये हॉट वाटर के साथ भी रिएक्ट नहीं कर पा रहे। इनको रिएक्ट करवाने के लिए हमें स्टीम की जरूरत पड़ती है और भी ज्यादा इनको गर्मी प्रोवाइड करनी पड़ती है। सो दैट मीन्स यहाँ पे X is more reactive than Y then Z. अगर इसका इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिखिए ये ऐसे आ जाएगा, ठीक है, इस तरीके से हो जाएगा इनका इंक्रीजिंग ऑर्डर। ये क्या है, इनका डिक्रीजिंग ऑर्डर है, ये इंक्रीजिंग ऑर्डर है। Also arrange them in order of increasing reactivity, ये हो गया इनका इंक्रीजिंग रिएक्टिविटी का ऑर्डर, ठीक है, इंक्रीजिंग रिएक्टिविटी का ऑर्डर। ओके गाइस, चले अभी next question. An element A burns with golden flame, very important. तो बेटा एक एलिमेंट है जो गोल्डन फ्लेम के साथ बर्न करता है। चलो मुझे उस एलिमेंट का पता है कि कौन सा एलिमेंट गोल्डन फ्लेम के साथ रिएक्ट करता है। अगर आपको नहीं भी पता तो भी देखते हैं क्या हमें ये चीज पता नहीं है फिर भी हम आगे पता करवा सकते हैं। इट रिएक्ट, तो कहता कोई भी एलिमेंट है ए, वो क्या करेगा, गोल्डन फ्लेम के साथ गोल्डन फ्लेम दे देगा जब भी वो एयर के साथ रिएक्ट करेगा, बर्न करेगा। It reacts with another element B, तो कहता वो क्या करेगा, जो भी वो मेटल है जब वो एक और एलिमेंट बी के साथ रिएक्ट करेगा, अटोमिक नंबर 17। अच्छा मुझे बताओ अटोमिक नंबर 17, ये तो क्लियर ही है ना, अटोमिक नंबर 17 किसका होता है, दैट इज ऑफ क्लोरीन। किसका होता है, क्लोरीन का। तो इन्होंने यहाँ पे तो सीधा सीधा साफ हिंट दे दिया है कि बी मेटल किसकी बात कर रहा है, B is equals to chlorine की बात कर रहा है तो यहाँ पे B की बजाय मैं क्या लिख दूंगी, क्लोरीन लिख दूंगी। दैट मीन्स यहाँ पे क्लोरीन के साथ रिएक्ट कर रहा है टू गिव अ प्रोडक्ट। कौन सा प्रोडक्ट देता है, C प्रोडक्ट देता है in aqueous solution of C। तो कहता है जो C का एक्वस सोल्यूशन है, अभी तक आपको ये नहीं पता कि गोल्डन फ्लेम कौन सी है, मुझे पता है बट आपको शायद किसी कुछ बच्चों को पता हो तो वो तो इजीली इसको कर लेंगे। बाय चांस आपको पेपर में नहीं भी पता होता तो आप इसको कैसे सॉल्व करते। In aqueous solution of product C on electrolysis, तो कहता अगर इसकी हम इलेक्ट्रोलिसिस करें, इसकी इलेक्ट्रोलिसिस करें तो हमारे पास क्या बनता है, एक कंपाउंड डी बनता है एंड साथ में हाइड्रोजन गैस लिबरेट होती है, ठीक है, हाइड्रोजन गैस लिबरेट होती है। तो देखो यार इलेक्ट्रोलिसिस सबसे ज्यादा फेमस किसकी है, हमने किसकी इलेक्ट्रोलिसिस करी है, याद है आपको, ब्राइन सोल्यूशन की हमने इलेक्ट्रोलिसिस करी है, ठीक है, उसी चीज की ये बात कर रहा है। Also write down the reaction, ठीक है। तो यहाँ पे बेटा ये किस चीज की बात कर रहा है, यहाँ पे क्लोरीन से थोड़ा बहुत हिंट मिल जाना चाहिए कि यहाँ पे किस चीज की बात कर रहा है। He is talking about sodium metal की बात कर रहा है। अगर सोडियम क्लोरीन के साथ रिएक्ट करेगा तभी तो ये क्या बनाएगा, यहाँ पे ये बना देगा NaCl बना देगा। और ये जो NaCl है इसका एक्वस सोल्यूशन जो होता है, NaCl का जो एक्वस सोल्यूशन होता है, एक्वस सोल्यूशन, दैट मींस अगर NaCl को ब्राइन सोल्यूशन बोल सकते हैं, इसका जो एक्वस सोल्यूशन होता है उससे इलेक्ट्रोलिसिस, इलेक्ट्रोलिस, इलेक्ट्रिसिटी पास करते हो, इलेक्ट्रोलिसिस करवाते हो तो बेटा हमारे पास क्या बनता है, क्या बनता है हमारे पास, ब्राइन सोल्यूशन की इलेक्ट्रोलिसिस करवाई थी, क्या बना था आपके पास, NaOH कॉस्टिक सोडा बना था, प्लस हाइड्रोजन प्लस क्लोरीन। क्या ये बातें बनी थी, ठीक है, ठीक है। तो ये चीज बनती है, identify A B C D, write down the equations for the reaction involve. ये सारी हमने रिएक्शंस भी लिख ली हैं। सी क्या है आपके पास, NaCl है। आफ्टर दैट डी क्या है आपके पास, डी क्या बना है आपके पास, क्या बना है, कंपाउंड डी है, that is your identify D. D क्या है, electrolysis give a compound D, ठीक है। कंपाउंड डी की बात कर रहा है तो कंपाउंड ये दोनों तो गैसेस है ना, तो कंपाउंड तो यही है। सो दिस इज डी, ये क्या है आपके पास, सी है, ये क्या है आपके पास, बी है, और ये क्या है आपके पास, ए, ठीक है। तो यहाँ पे वैसे तो आपको ये पता ही होना चाहिए कि सोडियम जो है वो बर्न करता है गोल्डन फ्लेम के साथ, हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, ठीक है। Sodium burns with golden flame, golden flame के साथ ये बर्न करता है, ठीक है। ये इसकी क्वालिटी है, करेक्टरिस्टिक है, तो ये आपको पता होनी चाहिए। बट अगर नहीं भी पता होती, क्योंकि क्लोरीन यहाँ पे हिंट मिल चुका है, उसके बाद इलेक्ट्रोलिसिस की बात कर रहा है, तो यहाँ से थोड़ा बहुत हम आइडिया लगा सकते हैं कि हाँ ये इन्होंने ये भी प्रोवाइड करा हुआ है। इसके बाद इसकी ब्राइन सोल्यूशन की इलेक्ट्रोलिसिस होके हमारे पास कॉस्टिक सोडा एंड साथ में H2Cl2 निकल जाएगा। ओके गाइस, तो चले अभी रिएक्शंस भी हमने सभी देख ली हैं। नेक्स्ट इज, नेक्स्ट क्या आता है आपके पास, नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट आता है आपके पास two ores A and B, दो ओर्स हैं ए एंड बी।
दो ओर्स हैं A and B were taken, दो ओर्स ली गई ए एंड बी, ये ए ओर है और ये रही B ore. Okay, on heating ore A give CO2, कहता अगर आप ए ओर को हीट करते हो तो वो कार्बन डाइऑक्साइड दे देती है, वेयर एज जब आप बी ओर को हीट करते हो वो क्या दे देती है आपके पास SO2। Very easy, ये तो देखो अभी हमने रोस्टिंग वाले इतने कर लिए हैं, यहाँ पे ए ओर हीट करके कार्बन डाइऑक्साइड दे रही है, इसका मतलब जो ये ए ओर है, मेटल क्या है, मेटल क्या है आपके पास, मेटल को हम एम ले लेते हैं, लेट मेटल बी एम, ठीक है, मेटल हम एम ले लेते हैं, लेट मेटल को मैंने एम ले लिया, मुझे नहीं पता कौन से मेटल की बात कर रहा है। दैट मींस ये जो ए ओर होगी that will be a carbonate ore, ठीक है, क्योंकि अगर आप कार्बोनेट ओर को that is MCO3, अगर आपके पास MCO3 metal carbonate है, उसको अगर आप हीट कर रहे हो किसमें, in absence, in limited supply of air, तो यहाँ पे आपके पास क्या निकलेगा, मेटल ऑक्साइड और साथ में कार्बन डाइऑक्साइड निकल जाएगी। अगर मैं यहाँ पे बात कर रही हूँ सल्फाइड ओर की बात कर रही हूँ, तो सल्फाइड ओर में आपके पास क्या होगा, दिस इज यहाँ पे SO2 निकल रहा है, that means this is a sulphide ore, ये क्या होगी, एक सल्फाइड ओर होगी, और सल्फाइड ओर मतलब MS होगा, तो MS क्या होगा, हीट करेगा इन सप्लाई ऑफ ऑक्सीजन, यहाँ पे ऑक्सीजन की जगह बना देते हैं, ठीक है, यहाँ पे क्या होगा, इन सप्लाई ऑफ ऑक्सीजन यहाँ पे होगा हीटिंग, और यहाँ पे हमारे पास MO बन जाएगा मेटल ऑक्साइड, और साथ में SO2 गैस रिलीज हो जाएगी, ये दोनों इसके रिएक्शन हो जाएँगे। इसका नाम क्या होगा बेटा, दिस इज क्या है ये, C for calcination, C for carbonate, तो इसका नाम क्या है, कैल्सिनेशन। ओके, क्या है ये, calcination, and this is what, ये क्या है आपके पास, रोस्टिंग, ये क्या है आपके पास, रोस्टिंग। ओके, ठीक है, ओके सो गाइज ये था हमारा लास्ट क्वेश्चन आज का। इससे आपके metals and non metals का सारा NCERT Exemplar कवर हो चुका है। कोई एक आधा क्वेश्चन अगर छूट गया हो तो मुझे बता देना, मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको करवा दूँगी। और कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में लिख देना, मैं नेक्स्ट वीडियो में या आपको कमेंट में रिप्लाई करके उसका आंसर दे दूँगी। थैंक यू सो मच बेटा, कीप लर्निंग, कीप स्माइलिंग। बहुत जल्दी आपके एग्जाम शुरू होने वाले हैं, तो एग्जाम के पहले पहले आपके NCERT Exemplar एक दो दिन में खत्म हो जाएगी, ये भी आपका पूरा खत्म हो जाएगा। उसके बाद हम पूरे सिलेबस की रिवीजन भी करेंगे। Thank you so much, keep learning, keep smiling, all the very best for your exams.